हाई एवरीवन, स्वागत है आपका अपने चैनल sarkarinaukari में। उनहत्तर हजार shikshak bharti के फर्जीवाड़े में फरार अभियुक्तों के खिलाफ एनबीडब्ल्यू जारी हो गया है। तो आइए जानते हैं क्या है एनबीडब्ल्यू, नॉन बेलेबल वारंट। मतलब इस केस में जेल के अंदर पहुंचने पर बेल नहीं मिलती है, काफ़ी मशक्कत करनी पड़ती है। आखिर एसटीएफ ने सबके खिलाफ एनबीडब्ल्यू जारी कराया कोर्ट के माध्यम से, तो क्यों एक अभियुक्त को वहीं इससे वंचित रखा गया? आखिर क्या है उसका नाम, क्यों इसे वंचित रखा गया है? तो उसका नाम सबसे पहले बता देते हैं, मायापति दुबे। उनहत्तर हज़ार का हर एक अभ्यर्थी इसको जानता है, शायद चेहरे से ना पहचानता हो। इसके जो पिक्स हैं कई जगह सोशल मीडिया पे वायरल भी हुई हैं। भदोही का रहने वाला है। यह के एल पटेल के बाद दूसरे नंबर पर भ्रष्टाचार में शामिल सबसे बड़ा गिरोह का मुखिया है। अब इसके खिलाफ एनबीडब्ल्यू इसलिए जारी नहीं किया गया है क्योंकि जब यह जेल के अंदर चला जाएगा तो बार-बार इसे रिमांड पर लेना पड़ेगा, तो काफ़ी दिक्कत होती है एसटीएफ को, पुलिस विभाग को। तो इसीलिए इसे एनबीडब्ल्यू के प्रक्रिया से बाहर रखा गया है, ताकि इससे जब पकड़ा जाए या जब सरेंडर करे तो इसे वह हर एक चीज़ पूछा जाए जो कुछ एसटीएफ अपने पास प्रश्नों का पुलिंदा लेकर के बैठी है कि जैसे ही मायापति दुबे, चंद्रमा यादव जैसे ही मिलते हैं तुरंत उनसे काफ़ी सारे प्रश्न किए जाएंगे और हजारों की संख्या में जिला आवंटन सूची में शामिल वो तमाम भ्रष्टाचारी अभ्यर्थी जो अच्छे अभ्यर्थियों को उनकी दौड़ से, उनके रेस से बाहर कर दिए हैं, ऐसे लोग उस सूची से बाहर कर दिए जाएंगे। तो मायापति दुबे के ऊपर एनबीडब्ल्यू इसलिए जारी नहीं किया गया है ताकि इसे रिमांड पर न लेना पड़े और इसे 28 दिन का समय दिया गया है कोर्ट द्वारा। यह एसटीएफ का एक सोचा समझा चाल है, किसी तरह इसे अपने झांसे में लिया जाए, क्योंकि एक मनोवैज्ञानिक एक प्रेशर इसके ऊपर आएगा कि सारे लोगों के खिलाफ एनबीडब्ल्यू जारी हो गया है, मेरे खिलाफ नहीं हुआ है, मात्र मात्र मैं स्वयं अकेला ऐसा बचा हूं और 28 दिन का मेरे पास समय है, तो ऐसे में तुरंत मैं सरेंडर करूं, नहीं तो मेरे खिलाफ भी एनबीडब्ल्यू जारी हो जाएगा। सभी लोग तो पकड़े जाएंगे, मुझे भी तो एक न एक दिन पकड़े जाना है, तो इससे बढ़िया है मैं भी सरेंडर करूं। शायद ये सद्बुद्धि इसके दिमाग में घुसे। अगर मेरे चैनल के माध्यम से इस तक यह मेरी बात पहुंचे तो तुरंत ही आकर के अपने आप को सरेंडर करो, नहीं तो एनबीडब्ल्यू अगर जारी होगा तो तुम्हें बार बार रिमांड पर लिया जाएगा और तुम्हारे शरीर की लालिमा जो है बढ़ा दी जाएगी। वहीं बात करें, आप काफ़ी दिन से पूछ रहे थे कि टेट का एग्जाम कब होना है, जो वैकेंसीज आनी है वह कब आनी है। तो मैं बता दिया था पहले ही, जो भी वैकेंसी आनी है टीचर की सुपर टेट टाइप का, वह यूपी टेट सी टेट के बाद आनी है। तो यूपी टेट का जो नोटिफिकेशन है वह सितंबर से स्टार्ट हो सकता है, सितंबर के फर्स्ट वीक से सितंबर के लास्ट तक, मतलब सितंबर में आपकी वैकेंसी जो नोटिफिकेशन है टेट का वह आ जाएगा और इसका एग्ज़ाम दिसंबर में कराया जाएगा।
वैसे तो साल भर में दो बार टेट और सीटेट कराए जाने की जो रूल है, जो रेगुलेशन है, वह किए जाते हैं, लेकिन कभी-कभी हो पाता है ऐसा कि सीटेट का दो बार एग्ज़ाम कराया जाए। वैसे टेट का तो मैक्सिमम बार एक ही बार एग्ज़ाम हो पाता है। तो टेट का ये जो एग्ज़ाम होना है दिसंबर में, इसका जो डेट है अभी कुछ डेट वगैरह नहीं पड़ा है, सब कुछ एक हवा हवाई ही है अभी। वैसे सितंबर में मैक्सिमम चांस है, जब वेकेशन आएगा दिसंबर में एग्ज़ाम होगा, उसके बाद ही कोई एग्ज़ाम संभव हो सकेगा। अध्यापक की जो वैकेंसी जाने वाली है उसके बाद ही आना सही रहेगा, क्योंकि तमाम ऐसे अभ्यर्थी, तमाम ऐसे लड़के जो लोग टेट सीटेट नहीं क्वालिफाई है, कुछ ऐसे लोग जो लोग फ्रेशर हैं, उन लोगों को भी इसमें काफ़ी मात्रा में मौका मिले। यह सबकी सबके रूल रेगुलेशन के अंतर्गत यही आता है और ऐसा किया जाना चाहिए, जैसे कि अड़सठ हज़ार पाँच सौ में उनहत्तर हज़ार में हुआ था और आगे भी ऐसा होता रहेगा। तो जान लेते हैं BEO 2019 का जो वैकेंसी है उसका 16 अगस्त को जो एग्ज़ाम होना है उत्तर प्रदेश के तमाम सेंटरों पर। B.Ed की परीक्षा से जो लोग संक्रमित हुए हैं B.Ed की परीक्षा में पहुंच करके, मैंने एक रिसेंटली वीडियो डाला था जिसमें एक अभ्यर्थी संक्रमित हुआ था। BEO परीक्षा में भी ऐसा ना हो, इसलिए मामले की सुनवाई आज इलाहाबाद हाई कोर्ट में की जाएगी। वहीं सुप्रीम कोर्ट में भी एक याचिका लगी हुई है जो आज या कल में किसी दिन डेट पड़ जाएगा, वहां भी इस मामले की सुनवाई होगी। इस परीक्षा को तत्काल स्थगित किया जाना चाहिए। योगी आदित्यनाथ को भी वरुण गांधी ने एक लेटर लिख करके यह मांग की है, रिक्वेस्ट किया है। फिलहाल रिक्वेस्ट कहां तक मान्य होती है अब आने वाला समय ही बताएगा। शायद आज मैक्सिमम चांस है कि दोपहर बाद तक आपको पता चल जाए कि BEO का एग्जाम पोस्टपोन होगा अथवा नहीं। दूसरी सबसे बड़ी बात हम ये बता दें कि सरकार की तरफ से, अधिकारियों की तरफ से जितने पेपर हैं सारे सेंटर पर पहुंच चुके हैं और अब मात्र OMR सीट ही पहुंचना बाकी है। देखिए पेपर पहुंचा चुके हैं, OMR ही क्यों लेट पहुंचाते हैं? ताकि OMR में किसी तरह का जो कॉपी करके उसको पहले से भर करना रखा जाए। फिलहाल जब पेपर जाने ही जाएंगे तो भरने में कितना समय लगेगा, तो इस तरह का काम नहीं होना चाहिए। जो एग्जाम हो उससे आधे एक घंटे पहले हर जगह पेपर आए और परीक्षा हो, इससे बहुत कम संख्या में भ्रष्टाचार जो है कम होगा। तो आपको पता होगा मैंने रिसेंटली वीडियो डाला था कि तीन साल बाद जो एडेड कॉलेजों में असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती आ रही है, भर्ती चली थी उनतालीस सौ और घटते घटते यह वैकेंसी आपको पता होगा कितनी पहुंच गई है, तेरह सौ तीन पहुंच गई है। मैंने बताया था ऐसा क्यों हुआ है, क्योंकि शिक्षा विभाग का एक डायलॉग है, अध्यापक एवं छात्र के अनुपात को पूरा करने हेतु जो वैकेंसीज होती है वो निकाली जाती है। टीजीटी पीजीटी की जो वैकेंसी आने वाली है आठ हज़ार, उसको घटा के कर दिया जाएगा तीन हज़ार। तो इसी तरह वैकेंसी घटाते हैं, आपस में लड़ाते हैं और वैकेंसी को आगे बढ़ाते रहते हैं और वैकेंसी जल्दी पूरी होने का नाम नहीं लेती है। फिलहाल वो पुरानी प्रथा बदली जानी चाहिए, मैं बार बार कहता हूँ।
वहीं जिन लोगों का काउंसलिंग गोंडा के ज़िले में हुआ था, ऐसे लोग अपना डॉक्यूमेंट वापस ले लें, इसके लिए नोटिस जारी हुआ है। महिला वर्ग की जो अभ्यर्थी हैं 18 अगस्त को, पुरुष वर्ग के अभ्यर्थी 19 अगस्त को, वहीं 20 अगस्त को अन्य छूटे हुए अभ्यर्थी 10 बजे से 5 बजे के बीच में बीएससी ऑफिस पंतनगर गोंडा से अपने डॉक्यूमेंट वापस ले लें। देखिए यहाँ पे लाइन लिखा हुआ है कि सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना है। बस केवल B.Ed और BEO की एग्ज़ाम को इससे छूट मिली है डिस्टेंस सोशल डिस्टेंसिंग का, बाकी सब में सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना है। फिलहाल जैसे कुछ न्यूज़ आती है BEO एग्ज़ाम के स्थगन को लेकर के या आपके 69000 shikshak bharti के अन्य मामलों से लेकर के आपको बता दिया जाएगा। अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।